क्या आपको सिर्फ तर्बूच खाना पसंद नहीं है? क्या आप सोच रहे हैं कि क्या प्रेगनिंसी के दौरन तर्बूच खाना सेफ है? क्या आप सोच रहे हैं कि एक तर्बूच खाने से आपके बच्चे को अंदर से कोई नुकसान तो नहीं हो रहा? अगर ये आपके कुछ सवाल है तो हमारा आज का ये विडियो सिर्फ आपके लिए है यहां आज हम आपको बताएंगे कि प्रेगनिंसी के दौरन तर्बुच आपको ऐसे प्रभावित करते हैं पर दोस्तों अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आजकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले क्या आप प्रेगनिंसी के दौरन तर्बुच खा सकते हैं तो हमारा जवाब है हाँ प्रेगनेंसी के दौरान तर्बूच का सेवन करना चाहिए तर्बूच कम मात्रा में सेवन करना ना केवल सुरक्षित है बलकि प्रेगनेंट महिलाओ और उनके बेवीज के लिए बहुत ही उप्योगी है तो चलिया जानते हैं इसके कुछ हेल्थ से जुड़ी बेनिफिट्स के बारे में प्रेगनेंसी के कारण बॉड़ी में बहुत सारे हर्मोनल चेंजिस होते हैं ये चेंजिस कुछ हद तक प्रॉब्लेम्स लाते हैं एसिडिटी और हार्ट बन की समस्या ज्यादतर महिलाओं को अपने प्रेगनेंसी के दौरान होती है तरबुच को डाइजेस्टिव फ्रूट के लिए जाना जाता है और ये एसिडिटी और हार्ट बन से राहत दे सकता है प्रिवेंज इडीमा प्रेगनेंट महिलाओं को अकसर हाथ और पेरों में पेन के साथ इडीमा का प्रॉब्लेम भी हो जाती है इडीमा बॉड़ी में कुछ लिक्वीड और फ्लूइड पार्टिकल की स्टोर होने के कारण होता है तर्बुच की पानी पीने से स्टोर्ड फ्लूइड को खोलने में मदद करती है और इडीमा से छुटकारा मिलता है प्रेगनेंट महिलाओं को विशेश रूप से प्रेगनेंसी के पहले कुछ वीक्स के दौरान वामिटिंग होता है ये सिलसिला पूरे दिन में कभी भी हो सकता है सुबह में एक ग्लास तर्बुच का जूस बहुत फाइदेमन हो सकता है तर्बुच हाला की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है और प्रेगनेंट महिलाओं के लिए तो फाइदेमन भी है और इसमें कुछ खामिया हो सकती है तो चले जानते है तर्बुज में शुगर की मात्रा अधिक हो सकती है तो इसका सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल इंक्रीस हो सकता है और प्रेगनेंसी के दौरन डाबिटीज का खत्रा हो सकता है सिर्फ फ्रेश और कटे हुए तर्बुज का खाना ही सही है तर्बुज जली खराब हो जाता है और ताजे तर्बुज नहीं खाने से वर्मिटिंग और डाबिटीज जैसी प्रॉब्लेम्स हो सकती है Is it good or bad to consume watermelons at night? Researchers के अनुसार तर्बुज रात में खाना सही नहीं है और इससे कुछ health related problems हो सकती है रात में तर्बुज को खाने से digestion properly नहीं होता और इससे irritable bowel syndrome और काफी problems हो सकते हैं जिससे आपका पेट अगले दिन खराब हो सकता है रात में digestion की process नॉर्मल समय से और भी धीमी होती है और इसलिए sugar और acidic food like fruits को नहीं खाने की सला दी जाती है तर्बुज में natural sugar ज्यादा percentage में होता है जो अगर रात के वक्त लिया जाए तो weight gate का कारण भी बन सकता है तर्बुज किसी भी fit व्यक्ती के लिए बेहत फाइदेबंद है इसका main part इसमें मौझूद पानी 90% है लेकिन vitamins और minerals भी है vitamin E, B1, B2, B6, B9, C, E, H और PP और साथ में folic acid, potassium, calcium, magnesium, iron, phosphorus और sodium भी पाया जाता है यह blood में cholesterol के level को कम करता है और body को मजबूत बनाता है तो दोस्तों यह थी कुछ खास बाते watermelon के बारे में जो pregnancy के वक्त ध्यान रखना चाहिए और अगर इससे जुड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में ज़रूर बताए और अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share and comment ज़रूर करें तो अगले वीडियो तक के लिए अलवेदा दोस्तों धन्यवारी